Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 11th of March 2024. तो गाइस आज है तारीख 11 मार्च 2024 और है मंडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट Newspaper को। कंप्लीट Newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, then उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav Education UPSC. As you can see guys आपको ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। यहाँ से आप डेली बेसिस पे इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओगे। नाउ हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी को मैप में जाकर देखना है गल्फ ऑफ टोंकिन को कहाँ पर है एग्जैक्टली लोकेटेड, इसको अच्छे से मैप में देखना। Then उसके बाद आकर नीचे कॉमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल 2016 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पे हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है, which one of the following is the best description of INS Astradharini. जो ये आईएनएस अस्त्राधारिणी है उस समय पर न्यूज़ में होगा, ये एग्जैक्टली क्या है आपने ये बताना है। ऑप्शन नंबर ए, क्या ये एक एम्फीबियस वॉरफेयर शिप है, या फिर बी, क्या ये एक न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन है, या फिर ऑप्शन नंबर सी, ये एक torpedo launch and recovery vessel है, या ऑप्शन नंबर डी, ये एक न्यूक्लियर पावर्ड एयरक्राफ्ट कैरियर है। तो इसका सही आंसर सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है, एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसा मैं आप लोगों से डेली बेसिस पे बोलता हूँ। बाय the way इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ से भी आप इसको चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहाँ पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं और चलते हैं सबसे पहले थंबनेल वाले इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। तो दोस्तों ये टॉपिक वैसे आप लोगों ने पढ़ लिया होगा, आज से दो दिन पहले से ही इसकी लगातार बहुत सारी चर्चाएं हो रही हैं, तो हमने इसको कवर भी नहीं किया था, तो सोचा आज इसके बारे में थोड़ा सा कवर करते हैं। तो इंडिया का सबसे पहला under water metro tunnel ready हो गया और ये जो मेट्रो सर्विस है दोस्तों वो भी स्टार्ट हो चुकी है। ठीक है, पब्लिक के लिए ये मेट्रो सर्विस 15 मार्च से खुलने वाली है। ये आप देख पाओगे, इस तरीके से बहुत सारे न्यूज़ आर्टिकल्स आपको मिल जाएंगे, चाहे वो हमारा The Hindu Newspaper हो, चाहे वो इंडियन एक्सप्रेस हो, इंडिया टुडे, फाइनेंशियल एक्सप्रेस, हर जगह पर दोस्तों इस आर्टिकल की चर्चा ऑलरेडी हो चुकी है। तो 15 मार्च से कोलकाता का जो ये अंडर वाटर मेट्रो है ये ओपन होने वाला है। और मैं आपको बता दूं ये भारत का पहला ऐसा मेट्रो है जो पानी के अंदर से जाएगा। अब पानी के अंदर से जाने का मतलब कुछ ऐसा मत समझ लेना कि हाँ पूरा यहाँ पे पानी का नज़ारा दिखेगा, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। होगा क्या एग्जैक्टली, ज़रा मैं आपको इसके बारे में समझाता हूँ। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे कुछ मैप देखो। जब हम लोग बात करते हैं वेस्ट बंगाल की, ठीक है, तो वहाँ पर आपको ये अलग-अलग जगह देखने को मिलेगी। इधर आप देख पाओगे कोलकाता है और इधर यहाँ पर आपको हावड़ा देखने को मिलेगा। ठीक है, दोनों अलग-अलग शहर हैं। ठीक है, अब होता क्या है, हावड़ा से कोलकाता ट्रैवल करते हैं कई सारे लोग, कोलकाता से हावड़ा ट्रैवल करते हैं, डेली बेसिस पे ट्रैवलिंग भी होती है। तो उस चीज़ को देखते हुए दोस्तों यहाँ पर इस सुविधा को प्रोवाइड करवाया गया है जो ये अंडर वाटर मेट्रो सर्विस है।
अब उससे पहले ये देखो दिक्कत क्या है, ऐसा क्यों? आपको पता होगा बीच में दोस्तों एक हावड़ा ब्रिज भी है, ठीक है। हावड़ा ब्रिज के बारे में पता होगा, सभी लोग जानते होंगे, बहुत ही पॉपुलर ब्रिज है हावड़ा ब्रिज। लेकिन यहीं पर जो ये नदी बह रही है, हुगली नदी आपको दिख रही होगी, ये हुगली नदी जो है ना, ये कोलकाता और हावड़ा दोनों को अलग अलग कर देती है, यानी इनके बीच में से ये नदी जा रही है, ठीक है। तो यहीं से हम क्या कर रहे हैं, इस नदी के नीचे से इस प्रकार से एक टनल निकाल रहे हैं जो कि ऑलरेडी तैयार हो चुका है और ज़मीन के नीचे से टनल बनाया गया है, जिसमें से मेट्रो इधर से हावड़ा से स्टार्ट होगा और वो मेट्रो सीधा ज़रा सी देर में यहाँ पर इस पूरे नदी को क्रॉस कर जाएगा, ठीक है। अभी जो यहाँ पर रास्ते ओपन है, ब्रिजेस ओपन है, उसमें बहुत ही ज़्यादा कह सकते हो कि ट्रैफिक रहता है, टाइम ज़्यादा लगता है, तो वो सारी चीज़ें कहीं ना कहीं जैसे कम हो जाएंगी, टाइम कम लगेगा यहाँ पर मेट्रो को निकलने के लिए, प्लस साथ ही साथ में ज़्यादा लोग ट्रैवल कर पाएंगे, ऊपर जो यहाँ पर ट्रैफिक्स है वो यहाँ पर थोड़ा कंट्रोल हो पाएंगे। इस तरीके से ये चीज़ आपको देखने को मिल जाती है। अगर मैं इसी मैप को थोड़ा सा और जूम करके दिखाना चाहूँ तो वो इस तरीके से नज़र आएगा। फॉर एग्जाम्पल ये हुगली नदी बह रही है, ठीक है, इधर हावड़ा है और उधर कोलकाता है, ठीक है, हमें दोनों को जोड़ना है, तो उसके लिए ऑलरेडी हमारे पास में हावड़ा ब्रिज है, ठीक है। अब होता क्या है दोस्तों, यहीं पर देखोगे ज़मीन के अंदर से टनल्स बनाई गई हैं और दो टनल बनाई गई हैं, ये भी ध्यान में रखना है। एक टनल मेट्रो ट्रेन जाने के लिए और दूसरी टनल यहाँ पे ऑब्वियस ही बात है ट्रेन को आने के लिए, दोनों टनल्स हैं। अब बात यह है कि ये एग्जैक्टली गई कैसे है टनल, तो ये आपको देखना होगा। जो नदी है हुगली नदी है, ठीक है, हुगली नदी का जो यहाँ पर ये रिवर बेड है, उस रिवर बेड से तेरह मीटर नीचे गया हुआ है यहाँ पर, ठीक है। अंदर यहाँ पर थोड़ा सा खुदाई करने के बाद में इस टनल को तैयार किया गया है, तो यानी कि ज़मीन के अंदर यहाँ पर इस टनल को तैयार किया गया है, ठीक है। अगर आप देख पाओगे जो हमारा रिवर का ऊपर का सरफेस है उससे इसकी गहराई और ज़्यादा हो जाती है, लेकिन यहाँ पे हम बात कर रहे हैं नीचे रिवर बेड से, तो यहाँ पर कहीं ना कहीं ये वाली गहराई इसकी इतनी नज़र आएगी, ठीक है। तो हमने क्या किया, इस तरीके से ज़मीन के अंदर से टनल निकाल दिया और ये टनल जो है हमारा जो है इस पूरे नदी को नीचे से क्रॉस कर देता है। उसके बाद बताया यहाँ पर यह भी जा रहा है जो ये टनल है इसका डायमीटर अगर आप अंदर से देखोगे दोस्तों तो वो अंदर से ये जो टनल है वो लगभग 5.5 मीटर के आसपास आपको देखने को मिलेगा। ऊपर से यहाँ पर इसका डायमीटर थोड़ा सा और ज़्यादा है। दूसरी बात, कंस्ट्रक्शन में कई सारे मटेरियल्स का यहाँ पर यूज़ किया गया है, ऐसे मटेरियल्स जिससे यहाँ पर जो ये टनल है इसमें कोई भी सेफ्टी का इशू ना आए, जैसे फ्लाई ऐश, माइक्रोसिलिका, इन सब चीज़ों का यहाँ पर यूज़ किया गया है, ठीक है। उसके बाद बताया ये भी जाता है दोस्तों, जो ये टनल्स तैयार की गई हैं, ये टनल 66 डेज में तैयार हो गया था। कहोगे सर क्या बात कर रहे हो, ये पूरा जो प्रोजेक्ट है अंडर वाटर टनल का लगभग इसको तीन साल हो गए, तीन साल बाद जाकर इसका उद्घाटन हुआ है। आप कह रहे हो 66 डेज में। ध्यान से सुनना, मैं यहाँ पर अंडर वाटर टनल की बात कर रहा हूँ। जो टनल का यहाँ पर आप कह सकते हो इसकी खुदाई वगैरह थी वो छियासठ दिन में कंप्लीट कर दी गई थी। ये कैसे हुई? जर्मनी से एक मशीन मंगाई गई थी जिसको बोरवेल मशीन स्पेशली यहाँ पर होती है, जिसको हम टनल बोरिंग मशीन बोलते हैं।
ठीक है, तो उस मशीन से दोस्तों यहाँ पर ये जो गड्ढा है वो किया गया था। दो मशीन्स जर्मनी से मंगाई गई हैं, एक का नाम प्रेरणा दिया गया है और दूसरा का नाम रचना दिया गया है। ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपसे बन सकता है। क्वेश्चन ये बन जाएगा कि हाल ही में प्रेरणा और रचना ये दो न्यूज़ में थी, तो बताओ ये चीज़ें क्या हैं। तो आपको पता होना चाहिए ये जर्मनी मेड टीबीएम, टीबीएम मतलब टनल बोरिंग मशीन है। ठीक है, इनका एक बढ़िया रिकॉर्ड रहा, इन्होंने 66 डेज में इस पूरे टनल की खुदाई की, जिसके बाद ये जो टनल है इसको रेडी किया गया। अब यह टनल फाइनली दो इंपॉर्टेंट एरियाज को जोड़ने का काम करेगा। I hope आपको इसके बारे में एक बढ़िया से क्लैरिटी मिल चुकी है। टनल एग्जैक्टली कहाँ से जाएगा वो भी मैंने आपको यहाँ पर समझा दिया। ठीक है, चलिए उसके बाद हाँ एक चीज़ और, जो ये केवल टनल टनल है, जो केवल यहाँ पर टनल तैयार किया गया है, क्योंकि ये जो वैसे तो पूरा कॉरिडोर देखोगे तो बहुत लंबा कॉरिडोर है दोस्तों, ध्यान रखिएगा कॉरिडोर बहुत लंबा है, जो कि आ, कह सकते हो सॉल्ट सेक्टर फाइव स्टेशन को यहाँ पर कनेक्ट करता है सियालदा स्टेशन से, देन सियालदा से हावड़ा तक कनेक्ट करता है, तो एक बहुत लंबा कॉरिडोर है। मैं अगर केवल टनल टनल की बात करता हूँ, ये टनल लगभग 520 मीटर के आसपास का है। ठीक है, तो जब यहाँ पर 520 मीटर का जब यहाँ से मेट्रो गुजरेगी तो 40 से 45 सेकंड के अंदर दोस्तों इस पूरे टनल को वो पार कर जाएगी। ठीक है, तो ये यहाँ पर इस टनल के कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स जो कि यहाँ पर मैंने आपके साथ में शेयर किए। चलिए आता हूँ उसके बाद मैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल पर। आज के ही अखबार में एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक चर्चा में है, जिसको हम GS paper number two international relations, साथ ही साथ में जीएस पेपर नंबर थ्री इकोनॉमी के साथ में भी लिंक करेंगे। तो आपने देखा होगा ये टॉपिक आज के न्यूज़पेपर में, जहां पे बात की जा रही है भारत ने एक फ्री ट्रेड अग्रीमेंट साइन कर लिया है चार अलग अलग यूरोपियन कंट्रीज़ के साथ में, और ये अपने आप में एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है, क्योंकि अभी तक इस प्रकार के जो फ्री ट्रेड अग्रीमेंट हमने किए हैं वो अभी तक यूरोपियन कंट्रीज़ के साथ में या वेस्टर्न कंट्रीज़ के साथ में नहीं हुआ है। यहाँ पर चार यूरोपियन नेशंस ऐसे हैं जिनके साथ में यह अग्रीमेंट किया पहली बार, और हंड्रेड बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट यहाँ से आएगा। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट हुआ क्या है दोस्तों, मैं आपको ये बताता हूँ। पहले आपको ये ध्यान में रखना है, जो ये चार अलग अलग यूरोपियन कंट्रीज़ है ना, इन चारों कंट्रीज़ का एक ग्रुप है। ठीक है, उस ग्रुप को यहाँ पे नाम दिया गया है एफ्टा। क्या नाम दिया गया है? E F T A, that is EFTA. EFTA की फुल फॉर्म है यूरोपियन फ्री ट्रेड एसोसिएशन। इस एफ्टा में चार देश आते हैं। वो चार देश कौन कौन से हैं? Number one Iceland, number two Liechtenstein, number three Norway and number four Switzerland. ये चारों कंट्रीज हैं, इनके साथ में अभी ये कौन सा अग्रीमेंट किया है हमने? एक फ्री ट्रेड अग्रीमेंट। और ध्यान रखना, जो फ्री ट्रेड अग्रीमेंट होते हैं ये भी अलग अलग प्रकार के होते हैं। जैसे आपने सेपा सुना होगा, ऐसे यहाँ पर आपने टेपा सुना होगा। <laughs> ठीक है, अब यह टेपा क्या है? टेपा ही है दोस्तों ये एग्रीमेंट, देख पाओगे। टेपा की फुल फॉर्म है trade and economic partnership agreement. ठीक है, अब यहाँ पर क्या होगा, जो व्यापार हो रहा है जिसमें कुछ चार्जेस वगैरह लग रहे हैं, टैरिफ्स वगैरह लग रहे हैं, उसमें छूट दी जाएगी। कहने का मतलब है जो ये चार देश आपको दिख रहे हैं दोस्तों, इन चार देशों का कहना यह है कि इंडिया का मार्केट बहुत बड़ा है, तो ये इंडिया का मार्केट का एक्सेस चाहते हैं, और ऑलरेडी यहाँ पर इन चारों देशों से कई सारी चीज़ें इंडिया इंपोर्ट करता है।
फॉर एग्जाम्पल आइसलैंड से अगर आप देखोगे तो हमारा, अगर हम व्यापार देखें 2023 में, तो ये लगभग थर्टीन बिलियन डॉलर का यहाँ पर एक्सपोर्ट किया था हमने आइसलैंड को, और इम्पोर्ट वहाँ से केवल पाँच बिलियन डॉलर का किया था, सॉरी पाँच मिलियन डॉलर्स। ये जो डेटा बता रहा हूँ सब मिलियन डॉलर्स में है। लाइक्टेनस्टीन को हमने ज़ीरो मिलियन डॉलर्स का एक्सपोर्ट किया, इंपोर्ट हमने आठ मिलियन डॉलर्स का किया था, क्योंकि ये चाहते हैं इंडिया को, इंडिया का मार्केट इनको मिले। लाइक्टेनस्टीन दोस्तों यहाँ पर एक छोटा सा देश आपको नजर आएगा। फॉर एग्जाम्पल अगर हम यूरोप में बात करते हैं तो ये स्विट्जरलैंड है, स्विट्जरलैंड के जस्ट आगे उसके सामने यहाँ पर ये लाइक्टेनस्टीन है, उसके अलावा ऊपर यहाँ पर आपको नजर आएगा नॉर्वे एंड then उसके बाद में आइसलैंड। ये चारों देश हैं, चारों चाहते हैं इंडिया का एक ह्यूज मार्केट इनको मिले, ये अपने जो प्रोडक्ट्स हैं उनको यहाँ पे हमारे देश में एक्सपोर्ट कर सकें, बेच सकें, बिजनेस को एक्सपैंड कर सकें। तो ये चीज़ें हमने डन कर दिया, डील डन हो चुकी है दोस्तों। लेकिन इस डील में एक ट्विस्ट और है। हमने यहाँ पर बोला ठीक है आप मार्केट लेना चाहते हो मार्केट लो, हमें भी आपका मार्केट एक्सेस चाहिए, वो तो मिलेगा। देखो ऑब्वियसली बात है, ये टेपा अग्रीमेंट है, यहाँ पर मिलेगा उनका मार्केट एक्सेस भी, जिसमें हम चीज़ों का एक्सपोर्ट करेंगे। लेकिन उसके अलावा हमने इनसे बोला है कि भाई आप इंडिया में आने वाले पंद्रह सालों के अंदर हंड्रेड बिलियन डॉलर्स का इन्वेस्टमेंट करोगे। आने वाले पंद्रह सालों में आपको हंड्रेड बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट करना होगा, यानी कि पर ईयर अगर हम बात करें, आज से अगर हम आगे पंद्रह साल चलेंगे तो पर ईयर के हिसाब से साढ़े छः बिलियन डॉलर्स इतना इन्वेस्टमेंट यहाँ पर पर्टिकुलर ईयर में हुआ करेगा, जो कि इकॉनमी में हमारे बहुत बड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन देगा। तो ये अपने आप में हमारी एक बहुत बड़ी विक्ट्री भी कह सकते हो, एक बहुत बड़ा अचीवमेंट भी कह सकते हो। आप फाइनली देखेंगे इसको किस तरीके से आगे इम्प्लीमेंट किया जाएगा। ठीक है, अब ये जो न्यूज़ है दोस्तों, ये खबर तो आपको समझ में आ गई, लेकिन क्या ये केवल खबर एग्जाम के लिए इनफ रहेगी? कभी नहीं, ये तो आपको केवल न्यूज़ पता चला है। अब एग्जाम के लिए जो पढ़ना है, असली शुरुआत होती है अब। एग्जाम में दोस्तों आपसे एफ्टा के बारे में पूछा जा सकता है। तो एफ्टा एक प्रकार का इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है। सिंपल सी बात है, इसमें चार देश हैं तो चारों देशों की सरकारें मिलकर काम कर रही हैं, वही है इसका मतलब। और ये जो बॉडी है इसको बनाया गया था 1960 में। ठीक है, यूरोपियन स्टेट्स का आपको पता होगा दोस्तों, यूरोपियन यूनियन पूरा एक ग्रुप है जिसमें टोटल 27 नेशंस हैं। तो यूरोपियन यूनियन का हिस्सा नहीं है ये चारों देश, यूरोपियन यूनियन के कस्टम्स को फॉलो नहीं कर रहे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल जो यूरोपियन यूनियन में देश हैं वो यूरो वगैरह का इस्तेमाल कर रहे हैं, उनकी करेंसी यूरो है। बट ये जो चार देश है दोस्तों, इनकी करेंसी यूरो है ही नहीं, इन्होंने यूरो को अपनाया ही नहीं है। तो यूरोप के कस्टम से काफ़ी अलग चल रहे हैं, इनका ट्रेड वाला जो पूरा सिस्टम है वो बिल्कुल अलग है। ठीक है, तो एफ्टा में चार देश कौन से आते हैं ये इनको ध्यान रखिएगा, बार बार बता रहा हूँ, रट लेना एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दूसरी चीज़, अगर आप एक एग्जाम्पल देखोगे इतिहास के तौर पर, तो 2020-21 में जो ये एफ्टा है, यानी ये जो चार देश हैं, ये इंडिया के नवे लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर थे जिससे भारत ने एक्सपोर्ट इंपोर्ट किया।
ठीक है, व्यापार किया। अब कौन कौन से ऐसे आइटम्स है जो हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं इन एफ्टा कंट्रीज़ को और ये एफ्टा कंट्रीज से इंपोर्ट कर रहे हैं अपने देश में? पहले बात करते हैं भारत एक्सपोर्ट क्या क्या करता है। तो एक्सपोर्ट में टेक्सटाइल यानी कपड़ा, chemicals, gems, jewellery, machinery and साथ ही साथ में फार्मास्यूटिकल्स को हम एक्सपोर्ट करते हैं। और फिर कुछ मेन आइटम्स जो भारत इंपोर्ट करता है इन एफ्टा कंट्रीज से, इंपोर्ट करने वाले आइटम्स कौन कौन से हैं, उसमें आती है मशीनरी, केमिकल्स, प्रीशियस मेटल और मेडिकल इंस्ट्रूमेंट्स। ये सारी चीज़ें हम इंपोर्ट करते हैं। तो ये बात हो गई, एफ्टा के बारे में हमने जान लिया। अब यहीं पर अगर आपको इन चारों देशों के साथ में भारत के संबंध को पढ़ना है सेपरेटली, अलग-अलग, तो यहाँ पर मैंने कुछ डेटा प्रोवाइड करवा दिया, इसको आप रीड कर सकते हो। चलो मैं आपको एक थोड़ा सा ओवरव्यू दे देता हूँ। फॉर एग्जाम्पल, सबसे पहले हम इन चारों देशों में से एक बात करते हैं स्विट्ज़रलैंड की। तो भारत का जो संबंध है स्विट्ज़रलैंड के साथ में वो भी बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग है, ठीक है। दोनों के बीच में कई सारे ऑलरेडी एग्रीमेंट्स हुए हुए हैं, स्किल ट्रेनिंग कोलैबोरेशंस यहाँ पर दोनों देशों के बीच में हुए हुए हैं। इवन आप देख पाओगे व्यापार तो स्विट्ज़रलैंड बारहवां सबसे बड़ा इन्वेस्टर है इंडिया के अंदर में, जिसने बहुत सारा पैसा निवेश किया है, ठीक है। यानी हमारे देश में जो टोटल एफडीआई आता है बाहर से, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, तो उस इन्वेस्टमेंट में एक इंपॉर्टेंट रोल या 1.07% तक का कंट्रीब्यूशन स्विट्ज़रलैंड का है। ये स्पेशली कब से कब तक की बात की जा रही है, अप्रैल 2020 से सितंबर 2019 तक जो भी स्विट्ज़रलैंड ने इन्वेस्टमेंट किया है इंडिया में, उसका डेटा है। ऐसे ही आप इंडिया और नॉर्वे के रिलेशंस को डिस्कस करोगे तो अगेन ये है इंडिया, ऊपर यहाँ पर आपको नजर आएगा नॉर्वे, ठीक है। नॉर्वे और स्वीडन हाल ही में न्यूज़ में भी थे, आपको पता होगा। अब बात यहाँ पर यह है, इंडिया नॉर्वे के संबंध देखोगे तो दोनों के रिलेशंस यहाँ पर भी स्ट्रांग है। दोनों मिलकर दोनों ने एक टास्क फोर्स बना रखा है ब्लू इकॉनमी, सस्टेनेबल डेवलपमेंट को लेकर, है ना। उसके अलावा कह सकते हो कई सारी चीज़ों को लेकर नॉर्वे इंस्पायर हुआ हुआ है इंडिया से, इंडिया ने यहाँ पर इंस्पिरेशन लिया है, उन चीज़ों को एस्टेब्लिश किया है। दोनों के बीच में अकेडमिक कोलेबोरेशंस हैं, ठीक है, जो हमारा आईआईटी मद्रास है प्लस नॉर्वे का जो यहाँ पर इंस्टीट्यूशंस है उनके साथ में कोलेबोरेशन हुआ हुआ है। नॉर्वे की कई सारी कंपनियाँ हैं जो यहाँ पर इंडिया के अंदर में इन्वॉल्व हैं, जो कि अलग-अलग तरीके से काम कर रही हैं। उसी प्रकार से इंडिया और आइसलैंड के रिलेशंस देखेंगे तो भारत अगेन यहाँ पर है, आइसलैंड ये हो गया। तो इनके रिलेशंस भी दोस्तों अपने आप में स्ट्रॉन्ग है। स्पेशली इनके जो संबंध है डिप्लोमेटिक रिलेशंस, वो 1972 से एस्टेब्लिश हुए थे और फिर उसके बाद से लगातार इनके संबंध मजबूत होते हुए चले गए। और आज भारत और आइसलैंड दोनों कई सारी वैल्यूज़ को आपस में शेयर करते हैं। फॉर एग्जाम्पल दोनों जगह पर डेमोक्रेसी, मल्टीलैटरलिज्म, ऐसी कई सारी चीज़ें हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में भारत को भी एक परमानेंट सदस्य बनाना चाहिए, इंडिया को भी एक परमानेंट सीट मिलनी चाहिए। इस प्रकार का सपोर्ट आइसलैंड भारत को करता है। उसके अलावा भारत और आइसलैंड दोनों मिलकर व्यापार, renewable energy, science technology, education, culture development, इन सब चीज़ों के बीच में लेकर ये कॉपरेट करते हैं दोनों देश।
ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। उसके बाद इसी प्रकार से लाइक्टेनस्टीन के साथ में भारत के संबंध देखोगे तो लाइक्टेनस्टीन से एक बहुत छोटा सा देश आपको नजर आएगा, ये है वो, ठीक है। नीचे मैंने ये तो स्विट्जरलैंड है, ये ऊपर वाला, ठीक है, बहुत छोटा सा है। तो इनके बीच का जो व्यापार है वो भी कोई ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है, बट अभी यहाँ पर इनको थोड़ा मार्केट मिलेगा इंडिया का, तो ज़्यादा एक्सपैंड करेंगे इस चीज़ को। फिर एट द लास्ट अगर आप देखोगे तो अगेन ये देश भी वो है जो इंडिया को यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में परमानेंट सीट के लिए लगातार सपोर्ट करता है। ठीक है, तो आई होप आपको इसके बारे में क्लैरिटी मिल चुकी है। इस पर्टिकुलर अग्रीमेंट से या इस डील से होगा ये, इनके संबंध व्यापार के मामले में और मजबूत होंगे, दूसरे तरीके से मजबूत होंगे, डिप्लोमेटिक रिलेशंस स्ट्रांग होंगे, ठीक है, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे, इंडिया की और पावर बढ़ेगी यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में आवाज़ उठाने के लिए। आगे आते हैं उसके बाद में नेक्स्ट आर्टिकल पर। नाउ आगे बढ़ने से पहले दोस्तों एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, अगर आप लोग हमारे पेड ग्रुप्स को ज्वाइन करना चाहते हो तो आपके पास में एक बढ़िया मौका है इसको ज्वाइन करने का। यहाँ पर आपको डेली बेसिस पे करंट नोट्स के पीडीएफ वगैरह प्रोवाइड करवाए जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जैसे अभी हमने आर्टिकल डिस्कस किया, इस आर्टिकल में आपको पता है दम नहीं है, इस आर्टिकल के पीछे का बैकग्राउंड डेटा एग्जाम में जो क्वेश्चन बनेगा वो यहाँ से बनेगा, इस फैक्चुअल डेटा से, इस स्टैटिक पोर्शन से। तो इसको पढ़ना ज़रूरी है, इसके नोट्स बनाने ज़रूरी हैं। तो नोट्स ना भी बनाओगे तो भी आपकी टेंशन खत्म है, क्योंकि इस पेड ग्रुप में डेली बेसिस पे प्रिंटेड फॉर्म में रेडीमेड नोट्स तैयार करके दिए जाते हैं दोस्तों, जिसका आप आराम से प्रिंट आउट वगैरह निकलवा सकते हो। सारे नोट्स हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में अवेलेबल हैं, तो दोनों मीडियम के एस्पिरेंट को हेल्प मिल जाती है। और उससे इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, इस ग्रुप में सारा कंटेंट आपका सिक्योर हो जाता है। ठीक है, कई बार आप पीडीएफ कलेक्ट करते रहते हो, उसमें इश्यूज होते हैं, स्टोरेज के इश्यूज हो जाते हैं, है ना, फिर मिक्स हो जाता है सब कुछ, तो वो सारी प्रॉब्लम दिक्कतें खत्म हो जाती हैं, क्योंकि इस ग्रुप में सारा कंटेंट डेट वाइज पड़ा हुआ है। किसी भी तारीख का पीडीएफ उठाओ, डाउनलोड करो, पढ़ो, डिलीट करो, अनलिमिटेड ऑप्शंस आपके पास में अवेलेबल हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, जैसे अगर आप आज इस ग्रुप को ज्वाइन करोगे तो ऐसा नहीं है कि केवल आज से ही पीडीएफ मिलने शुरू होंगे, नहीं। तो अगर आप आज ज्वाइन करोगे तो पुराने पीडीएफ्स भी आपको मिल जाएंगे सारे, और आज के बाद जो पीडीएफ्स अपलोड होंगे वो भी मिलेंगे। इस ग्रुप को ज्वाइन करने का जो फी पेमेंट है वो बहुत मिनिमम है, just four nine nine for the life time access. या फिर जब तक आपका सिलेक्शन ना हो जाए तब तक आप फोर नाइन नाइन में इस ग्रुप को ज्वाइन करके रख सकते हैं। सिंपल दोस्तों, गारंटी है कुछ दिनों बाद आपका अमाउंट रिकवर हो जाएगा, लेकिन बेनिफिट्स आपको फिर भी आगे मिलते रहेंगे। इस ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए क्या करना है, व्हाट्सएप पर जाना, यहाँ पर आपको एक नंबर दिया गया है eight five three four eight seven double three six eight. इस नंबर पर मैसेज कर देना कि हाँ I want to join this group. इस प्रकार का मैसेज कर दोगे तो वहाँ पर आपको रिप्लाई मिलेगा, पेमेंट का प्रोसेस दिया जाएगा, और पेमेंट के प्रोसेस से ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपको डेमो वीडियो का लिंक भी दिया जाएगा। आप पूरे डेमो वीडियो को चेक कर सकते हो कि मुझे किस तरीके से फ़ायदे होंगे। फाइनली अपने आप को सेटिस्फाई करने के बाद में जाकर ये इन्वेस्टमेंट आप कर सकते हैं। ठीक है, चलिए बाकी दोस्तों मेक श्योर क्या करो, वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको प्रेस कर दिया करो। हमारा छोटा सा टारगेट होता है पाँच हज़ार लाइक्स का, जिसका आप सपोर्ट कर सकते हैं। बाकी यार आपको पता ही होगा आज वीडियो थोड़ा सा डिले हो गया है, तो मैनेज कर लेना यार, है ना।
अगले आर्टिकल पर आते हैं। आज के अखबार में पेज नंबर टू पर यह आर्टिकल प्रेजेंट है, जिसको हम जीएस पेपर नंबर थ्री एनवायरनमेंट के साथ में लिंक करेंगे। हुआ क्या है आपको पता है, मध्य प्रदेश के अंदर जो कुनो नेशनल पार्क है, यहाँ पर साल 2022 में सितंबर के महीने में कुछ चीता लाए गए थे अफ्रीकन कंट्री से, ठीक है। तो उन चीता को लाया गया था क्योंकि भारत में ऑलरेडी चीता समाप्त हो चुके हैं। तो दोस्तों वो जो चीता जो आए भारत में, धीरे धीरे करके उन्होंने कई सारे छोटे छोटे चीता को जन्म दिया। तो अभी वापस से एक बार न्यूज़ आई है, एक चीता ने पांच अलग अलग छोटे छोटे चीता के बच्चे, जो ऑब्वियस ही बात है, उनको जन्म दिया है, ठीक है। तो चीता जिसका नाम है गामिनी, तो संडे में इस गामिनी चीता ने लगभग पांच छोटे छोटे चीता को जन्म दिया है कुनो नेशनल पार्क में, जिसको लेकर ये न्यूज़ चल रही है। और अगर हम देखें तो एक समय 1950 के बाद से समय अभी तक ये चल रहा था कि इंडिया में ज़ीरो चीता थे। कितने? ज़ीरो। नाउ फाइनली अब हमारे देश में 26 चीता हो चुके हैं टोटल। ये इन्फॉर्मेशन हमारे पास में निकल कर आई है। तो कई सारे चीताओं ने इंडिया में अभी जन्म भी दिया है। तो यहीं पर हम इस आर्टिकल को एक्सपैंड करके पढ़ेंगे, क्योंकि ये तो खैर आप कहोगे, आप भी सोच रहे होंगे यार ये क्या ही न्यूज़ है, क्या एग्जाम में क्वेश्चन बनेगा यहाँ से? बनेगा, लेकिन इस आर्टिकल को पढ़ने का तरीका अलग है। ये तो आपका करंट इशू हो गया, इसी टॉपिक को आपने स्टैटिक पोर्शन से जोड़ना होगा जहाँ से क्वेश्चंस बनने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। वो चीज़ क्या है अब स्क्रीन पर आप लोग देखते हुए चलो। तो दोस्तों चीता का रिलोकेशन भारत में किया गया, क्यों? क्योंकि आखिरी बार चीता भारत में 1947 में देखने को मिला था, स्पेशली छत्तीसगढ़ में। फिर कई सालों तक चीता दिखाई नहीं पिया तो दिखाई नहीं दिया, तो 1952 में चीता को एक्सटिंक्ट डिक्लेयर कर दिया गया, यानी कि एक ऐसी प्रजाति जो पूरी तरह से विलुप्त हो चुकी है, खत्म हो चुकी है। एक सिंपल सी बात ध्यान रखना दोस्तों, इंडिया में जो चीता पाया जाता था वो एशियाटिक चीता था, ठीक है। ऑब्वियस सी बात है, भारत एशिया में आता है, है ना। तो इंडिया में जो चीता पाया जाता था वो एशियाटिक चीता हुआ करता था, और आज दुनिया में एशियाटिक चीता की संख्या बहुत कम है, 40 या 50 बचे हैं। तो कहोगे अभी तो आपने बोला था खत्म हो गए भारत में। हाँ, भारत में खत्म हो गए हैं, लेकिन ईरान में है। ईरान में 40-50 चीता बचे हुए हैं एशियाटिक चीता। अगर वो भी खत्म हो जाएंगे तो समझो दुनिया से खत्म हो गए एशियाटिक चीता। क्लियर? तो भारत के पास में अभी कौन से चीता हैं? तो दोस्तों इंडिया में एशियाटिक चीता खत्म हो गए थे, तो इसलिए हमने अफ्रीका से मंगाए थे, वो हैं अफ्रीकन चीता, ठीक है। तो अफ्रीका से मंगाए गए थे, पता होगा सितंबर 2022 में 8 चीता भारत ने मंगाए थे नामीबिया से, नामीबिया अफ्रीका में है, ठीक है। तो वो अफ्रीकन चीता थे, ध्यान रखिएगा। और अफ्रीकन चीता की संख्या अभी भी बहुत ज़्यादा है, बहुत सारी अफ्रीकन कंट्रीज में ये चीता पाए जाते हैं। क्लियर? चलिए अब इंडिया में हम जब चीता लेकर आए तो मध्य प्रदेश के अंदर कुनो नेशनल पार्क में हमने इन सब चीता को रखा है, वहीं पर इनकी जो पॉपुलेशन वो बड़ी है। अब जो ये पूरा प्रोजेक्ट था, इस प्रोजेक्ट को लागू करने वाली जो बॉडी है वो है NTCA, that is National Tiger Conservation Authority. इस बॉडी ने मध्य प्रदेश के फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के साथ में कोलैबोरेट करके इन चीता को नामीबिया और साउथ अफ्रीका से सीधा इंडिया में लेकर आए। ठीक है, बात क्लियर हो गई दोस्तों। अब जैसे मैंने बोला चीता दो प्रकार के हैं, एक है अफ्रीकन चीता और दूसरा है एशियाटिक चीता। जरा इसके बीच का डिफरेंस को ध्यान रखिएगा, बहुत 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 इंपॉर्टेंट पॉइंट है।
सबसे पहले आपसे पूछा जा सकता है इसका आईयूसीएन स्टेटस। तो एशियाटिक चीता का आईयूसीएन स्टेटस क्या है? ये वल्नरेबल कैटेगरी में है, ठीक है, यानी कि खतरे में ऑब्वियसली बात है, इसकी पॉपुलेशन बहुत ही कम बची है, सॉरी uh, अभी मतलब ठीक ठाक बची हुई है, बट फिर भी वल्नरेबल कैटेगरी में इसको रखा हुआ है। बाकी जो एशियाटिक चीता है इसको क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी में रखा गया है, यानी कि ये तो बहुत ही ज़्यादा खतरे में है। बाकी साइट्स में अगर आप देखोगे तो अफ्रीकन चीता को अपेंडिक्स वन में रखा गया, यानी कि व्यापार करने में कई सारे रिस्ट्रिक्शंस है। इंटरनेशनल व्यापार आप इतनी आसानी से नहीं कर सकते, कर सकते हैं लेकिन रिस्ट्रिक्शंस है बहुत सारी। उस प्रकार, उसी प्रकार से एशियाटिक चीता को भी अपेंडिक्स वन में रखा गया है। डिस्ट्रीब्यूशन की बात करेंगे तो जैसे मैंने बोला एशियाटिक चीता केवल 40 या 50 बचे हुए हैं, केवल ईरान में पाए जाते हैं। बाकी अफ्रीकन चीता की संख्या अभी 7000 के आसपास है, जो कि पूरे अफ्रीका में कई सारी कंट्रीज़ में देखने को मिलती है। अगर आप इनका अपीयरेंस देखोगे, दोनों के बीच में पता लगाने की कोशिश करोगे तो ध्यान रखिएगा, सबसे पहली चीज़ क्या है, <laughs> मतलब अगर आपके सामने अफ्रीकन चीता हो और एशियाटिक चीता हो, दोनों के बीच में फ़र्क पता लगाना हो तो क्या पता लगाओगे? सबसे पहली चीज़ कि अफ्रीकन जो चीता है साइज़ में बड़ा होता है, ठीक है, एशियाटिक चीता के कंपैरिजन में। और उससे खतरनाक चीज़ क्या है, जो अफ्रीकन चीता होता है उसके आँख की साइड से इस तरीके से आप देख पाओगे, ये ब्लैक कलर की लाइन होती है। ये वाली ब्लैक कलर की लाइन जो है ना, ये एशियाटिक चीता में प्रेजेंट नहीं होती है, ठीक है, ध्यान रखिएगा इस बात को। और दूसरी बात, अगर सामने आ भी जाए तो डिफरेंस करने मत बैठना, सीधा वहाँ से भागना। अब यहाँ पे बात करते हैं हम लोग चीता की। तो चीता का जो कॉमन नेम है, अगर आप देखोगे, जैसे हम डिस्कस कर रहे थे अभी अफ्रीकन चीता और एशियाटिक चीता, तो इनके साइंटिफिक नेम क्या है? अफ्रीकन चीता का साइंटिफिक नेम है एसिनोनिक्स जुबैटस जुबैटस और एशियाटिक चीता का साइंटिफिक नेम है एसिनोनिक्स जुबैटस विनेटिकस। तो लास्ट में यहाँ पर एक वर्ड चेंज हो चुका है, ये ध्यान रखिएगा। चलिए आगे आते हैं। बाकी चीता आपको पता है सबसे तेज़ दौड़ने वाला जानवर आपको पृथ्वी पर देखने को मिलेगा और इनको यहाँ पे हम जानते हैं as a crepuscular hunters, very important term. अब इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब जो ये चीता है जब ये शिकार करते हैं तो या तो जब सूरज उग रहा हो या फिर जब सूर्यास्त हो रहा हो, ठीक है, इन्हीं दोनों टाइम पीरियड में जो ये चीता हैं वो लगातार क्या करते हैं, हंटिंग करते हैं। अब बात है चीता फीमेल की, तो दोस्तों फीमेल में जो जेस्टेशन पीरियड होता है, यानी कि इनका जो प्रेगनेंसी स्टेज होता है फीमेल चीता में, वो 92 से लेकर 95 डेज के बीच में होता है, ठीक है, क्लियर हो गया। इंपॉर्टेंट आर्टिकल था एनवायरनमेंट के लिए, समझ में आ गया। चलिए अब आते हैं एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक पर। ये टॉपिक हमारा जीएस पेपर नंबर 2 इंटरनेशनल रिलेशंस के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी रेलिवेंट होने वाला है। जैसे इसके बारे में हम काफ़ी चर्चा कर भी चुके हैं पहले, लेकिन बहुत टाइम हो चुका है तो आपका रिविजन हो जाएगा, क्योंकि चर्चाएं बहुत हो रही हैं बार बार, तो एग्जाम के लिए ऑब्वियस सी बात है इसका इंपॉर्टेंस बढ़ता चले जाएगा। तो बात यह है कि 22 अलग अलग मछुआरे, ठीक है, 22 मछुआरों को श्रीलंका के अलग अलग एरियाज में, स्पेशली श्रीलंका के समुद्र के पास में अरेस्ट किया गया।
और वो जो 22 मछुआरे हैं दोस्तों, इसमें से 13 मछुआरे नागा नागापत्तिनम से हैं और 7 यहाँ पर पुदुकोतई से हैं और 2 हैं कराईकुल से। ठीक है, तो यहाँ पर बोला जा रहा है 22 भारत के मछुआरे हैं ये जो मछली पकड़ने गए थे समुद्र में, बट ये इंडिया की टेरिटरी में घुस गए, सॉरी श्रीलंका के वाटर वाली टेरिटरी में घुस गए। जैसी श्रीलंका की टेरिटरी में घुसे तो वहाँ पे जो उनकी इंडियन नेवी है उन्होंने यहाँ पर इनको अरेस्ट कर लिया, ये पकड़ के ले गए। और ऐसे केसेस आते रहते हैं। आप देख पाओगे ये जो लगभग 22 मछुआरे हैं उन सब के नाम यहाँ पर दिए गए हैं, उम्र दी गई है। तो एग्जाम में ऑब्वियस सी बात है ये नहीं पूछा जाएगा, बट आपसे ये इशू ज़रूर पूछा जाएगा कि आखिरकार ये मछुआरों का विवाद है क्या। और आप खुद भी सोचते होंगे यार कि मैं देखता रहता हूँ अक्सर 4-5 दिन या 6 दिन बाद कहीं ना कहीं ऐसे छोटे छोटे आर्टिकल आते रहते हैं कि आज श्रीलंका के नेवी ने यहाँ पर इंडिया के मछुआरों को पकड़ लिया है। तो ऐसा क्या है मैटर, और अगर ये मैटर इतना भयंकर होता चले जा रहा है जो अक्सर चर्चाओं में रहता है, तो इसका इम्पैक्ट हमारे संबंध पे क्या पड़ रहा है श्रीलंका के साथ में, और दूसरी चीज़ इसका सोल्यूशन क्या हो सकता है, उपाय क्या हो सकता है, ये जानना ज़रूरी है। तो एग्जामिनेशन में ये कुछ चीज़ें आपसे डायरेक्टली पूछी जा सकती हैं, तो उसके लिए प्रिपेयर होकर चलना पड़ेगा। सिंपल है। चलिए अब बात करते हैं डिटेल में इसके, जानते हैं पूरा फैक्चुअल डेटा, इतिहास जानते हैं, पूरा का पूरा मैटर एग्जैक्टली है क्या। तो दोस्तों इंडिया और श्रीलंका के मछुआरे के बीच का यहाँ पर जो इशू है, एक ऐसा मुद्दा है जो ख़त्म ही नहीं हो रहा है, अक्सर न्यूज़ में बार बार आता रहता है। ऊपर आप देख पाओगे यह है इंडिया, नीचे है श्रीलंका। तो इंडिया से स्पेशली तमिलनाडु के जो मछुआरे हैं, केरला के जो फिशरमैन हैं, वो यहाँ पर इस तरीके से समुद्र में मछली पकड़ने के लिए जाते हैं। जब वो मछली पकड़ने के लिए जाते हैं ना, तो अपनी नाव को सीधा वो इस तरीके से ले जाते हैं कि वो श्रीलंका की टेरिटरी में एंटर कर जाते हैं, और श्रीलंका की नेवी बिना वार्निंग दिए उनको इस तरीके से अरेस्ट करके ले जाती है अपने यहाँ पर। ठीक है, नाव वगैरह सब जब्त कर लेती है। तो इससे हमें नुकसान भी बहुत ज़्यादा हो रहा है। तो इस आर्टिकल में डिस्कस किया गया कि बार बार जो ये मुद्दा उठ रहा है ना, ये मुद्दा है क्या, ठीक है, क्योंकि बार बार इस मुद्दे को उठने के बजाय हमें इस मुद्दे को निपटाना चाहिए। तो क्वेश्चन नंबर वन, आखिरकार रीज़न क्या है, श्रीलंका क्यों यहाँ पर भारत के मछुआरों को पकड़ कर ले जाता है बार बार? सबसे पहला रीज़न है क्रॉसिंग दी बॉर्डर्स। डिस्कस कर ही चुके हैं कि भारत के मछुआरे अक्सर श्रीलंकन वाटर में घुस जाते हैं, जिस चक्कर में वो अरेस्ट कर लेते हैं। ठीक है, फिर उसके बाद में दूसरी जो प्रॉब्लम है, मतलब अगर ये भी ना हो तो वार्निंग दे के वो भगा सकते हैं, वार्निंग दे सकते हैं, एक बार गन शॉट वगैरह आसमान में फायर कर सकते हैं जिससे यहाँ पर उनको वापस कर दिया जाए। बट ये टैक्टिक श्रीलंका अपनाता नहीं है। क्यों? श्रीलंका कहना है कि हम उनको पकड़ेंगे ही पकड़ेंगे। क्यों? क्योंकि उनकी जो मछली पकड़ने की टेक्निक है वो टेक्निक श्रीलंका में बैन है, इसलिए हम उनको पकड़ेंगे। क्यों? अब ये कौन सी टेक्निक का इस्तेमाल करते हैं? तो दोस्तों आपको ध्यान में रखना है, जो इंडिया के मछुआरे हैं वो समुद्र में बॉटम ट्रॉलिंग का इस्तेमाल करते हैं, और बॉटम ट्रॉलिंग पूरी तरह से श्रीलंका ने 2017 में ही बैन कर दिया था। ठीक है, तो क्यों बैन किया था? क्योंकि इससे कहीं ना कहीं एनवायरनमेंट को नुकसान बहुत हो रहा है और एक बार में कई सारी मछलियाँ भी दोस्तों मारी जाती हैं या पकड़ी जाती हैं।
तो इस तरीके से अगर आप देखोगे तो बॉटम ट्रॉलिंग में होता क्या है, एक जहाज़ है, जहाज़ के पीछे जाल बांधा जाता है बड़ा सा, है ना, और नीचे इस जाल में पहिए लगे हुए होते हैं और फिर इस जाल को जहाज़ के साथ में खींचा जाता है। जैसे जैसे जहाज़ खींचेगा ये जाल में जो भी चीज़ें इस तरीके से आती रहेंगी, आप देख पाओगे, है ना, ये जाल बांध दिया, ये जहाज़ खींच रहा है इस जाल को और इसे पानी के अंदर डाल दिया। अब खींचते चले जा रहे हैं, जो भी इस जाल के रास्ते में आ रहा है वो सब इस जाल में बंद हो जा रहा है। अब क्या हो रहा है दोस्तों, ये मछली पकड़ने का तरीका जो ये तरीका है ना, ये बहुत गलत है। क्यों? क्योंकि हमारा टारगेट है मछली पकड़ना, लेकिन इस जाल, इतने बड़े से जाल में क्या केवल मछली आएंगी? कोई आइडिया है नहीं, दूसरे जानवर भी मरेंगे। उसके अलावा जो एक्वेटिक प्लांट एनिमल्स, एक्वेटिक प्लांट्स हैं, समुद्र के अंदर कई सारे पेड़ पौधे प्रेजेंट हैं, वो सब यहाँ पर डैमेज हो जाएंगे। तो इस वजह से श्रीलंका ने ऑलरेडी बॉटम ट्रॉलिंग को बैन किया हुआ है, बट इंडिया के मछुआरे इसी बॉटम ट्रॉलिंग का इस्तेमाल करते हैं, जिस बेसिस पर यहाँ पर श्रीलंका बोलता है हम उन्हें पकड़ लेते हैं, अरेस्ट कर लेते हैं। फिर एक और चीज़ है जोग्राफिकल कंस्ट्रेंट, क्योंकि अगर आप देखोगे Tamil Nadu marine fishing regulation act 1983, इसके अंडर में जो इंडियन फिशरमैन है वो अपने एरिया में फिशिंग कर सकते हैं। बट दोस्तों यहाँ पर ना सही से जो बाउंड्रीज है या सही से जो मेजरमेंट है वो नहीं हुआ है, जिसकी वजह से यहाँ पर वो निकल जाते हैं आगे, पता भी नहीं चलता। तो जो इंटरनेशनल बाउंड्री है, वाटर बाउंड्री, वो यहाँ पर उसका एक अंदाज़ा नहीं लगा पाता है, जिसकी वजह से कह सकते हो कि अनइंटेंशनल क्रॉसिंग हो जाती है, यानी कि कहने का मतलब वो ना चाहते हुए भी यहाँ पर श्रीलंका के पानी में पहुँच जाते हैं, जिस वजह से श्रीलंका अरेस्ट कर लेता है। तो पीछे इसके कारण क्या थे वो मैंने आपको कारण समझा दिए। अब बात ये करते हैं कि जब श्रीलंका भारत के मछुआरों को अरेस्ट कर रहा है तो इसके इम्प्लीकेशंस यानी कि इसका इम्पैक्ट क्या हमको देखने को मिलेगा। नंबर वन इम्पैक्ट, इससे दोनों देशों के बीच के टेंशन्स दोस्तों इंक्रीज हो रही हैं। सिंपल सी बात है, दोनों के संबंध काफ़ी ख़राब हो रहे हैं, क्योंकि ऐसा नहीं है कि केवल भारत के मछुआरे श्रीलंका में जा रहे हैं, श्रीलंका के मछुआरे भी तो यहाँ पर इंडिया की टेरिटरी में आ जाते हैं, लेकिन इंडिया मैक्सिमम तरीके से बिना कोई विवाद पाले ये मामले को सुलझाने की कोशिश करता है। ठीक है, हमारे जो लोग हैं यहाँ पर ऊपर फायर वगैरह करते हैं, जिसकी वजह से एक वार्निंग दी जाती है, सीधा वो अपने यहाँ पे लौट जाते हैं। बट श्रीलंका ऐसा यहाँ पर नहीं देता, एक भी छूट नहीं देता, जिसकी वजह से जो रिलेशंस हैं ये कहीं ना कहीं इम्पैक्ट हो सकते हैं। दूसरा ह्यूमैनिटेरियन कंसर्न, ऑब्वियसली बात है, जो फिशरमैन, जो मछुआरों को रखा जाता है श्रीलंका में, लंबे लंबे समय तक कस्टडी में रख लिया जाता है, कई कई महीनों तक कस्टडी में रख लिया जाता है, जो कि एक सीरियस मानवता का इशू, ह्यूमैनिटेरियन इशू को उठाने की बात करते हैं। फिर एक और इम्प्लीकेशन है वो है फाइनेंशियल लॉस। सिंपल सी बात है, क्योंकि यहाँ पर मछुआरे हैं, उन्होंने अपनी मेहनत की कमाई जहाज़ के ऊपर लगा रखी है, उनकी जहाज़ को जब्त कर लेना, उनके इक्विपमेंट्स को अपने पास रख लेना, नेट बोट्स को रख लेना, तो इसकी चक्कर में फाइनेंशियल लॉस से यहाँ पर उनको गुजरना पड़ता है। और मैं आपको बताऊँ 2024 में, जब अभी हम 2024 में चल रहे हैं, तो 10 से ज़्यादा जो बोट्स हैं, जो नाव हैं, ऑलरेडी यहाँ पर श्रीलंका दोस्तों जब्त कर चुका है अपने पास में। ठीक है, तो इसका इम्पैक्ट मैं जैसा बोल रहा हूँ रिलेशंस में काफ़ी ज़्यादा पड़ेगा और रिलेशंस कहीं ना कहीं और ज़्यादा गंभीर स्टेज में पहुँचते हुए चले जाएंगे। नाउ फाइनली यहाँ पर जिस पॉइंट का आप इंतज़ार कर रहे थे, हमें क्या करना चाहिए एट द लास्ट, हमारे पास में क्या कोई सोल्यूशन अवेलेबल है जिससे कि हम इस मामले को टाल सकें या फिर ऐसे मुद्दे को ख़त्म कर सकें? जी, क्या क्या चीज़ अपना सकते हैं? नंबर वन पॉइंट, हमें दूसरे फिशिंग मेथड को इस्तेमाल करना होगा। जब ऑब्वियस सी बात है श्रीलंका के अपने रूल्स हैं और उन्होंने बैन कर रखा है कि बॉटम ट्रॉलिंग आप नहीं करोगे, ये वाला फिशिंग करने का मेथड नहीं अपनाओगे, तो हमें ऑल्टरनेटिव मेथड्स को अपनाना चाहिए। ठीक है, इंडिया को डीप सी फिशिंग करनी चाहिए। भाई आप एक दूसरा जहाज़ ले लो, गवर्नमेंट को सपोर्ट करना होगा इसमें, ताकि हेल्प करनी होगी फिशरमैन की, फिशरमैन की, ताकि वो एक बड़ा जहाज़ ले सकें जिसको ले जाएंगे, पानी में रोक सके, बीच में आराम से वहाँ पर जाकर फिशिंग कर सकें, बोट में रख कर वो वापस से लेकर आ सकें। ठीक है, तो इस तरीके की दिक्कत यहाँ पर नहीं होगी फिर। तो पहला स्टेप ये उठाया जा सकता है। दूसरा, मैरीटाइम बाउंड्रीज को रिस्पेक्ट करना होगा। हमें अपने मछुआरों को और श्रीलंका को अपने मछुआरों को समझाना होगा कि भैया ये जो मैरीटाइम बाउंड्री है यहाँ से है, ठीक है, इस मैरीटाइम बाउंड्री को आप क्रॉस मत करो, उसके बारे में इनको जागरूक करना होगा, जो कि आज के समय पर नहीं किया जा रहा है, जिस वजह से ये ना चाहकर भी कभी-कभी बाउंड्रीज को क्रॉस कर जाते हैं। फिर उसके बाद में एक और काम है, वो है डिप्लोमेटिक टॉक्स को रेगुलराइज करना, क्योंकि ये मैटर एक ऐसा है जिसके ऊपर बात करना ज़रूरी है। हर तीन महीने पर जो श्रीलंका और भारत की बैठक है वो होनी चाहिए ऐसे मुद्दों पर। दोनों का जो फिशरीज़ का मंत्रालय है इनके बीच में डिस्कशंस होने चाहिए, बट ऐसा होता ही नहीं है दोस्तों। लंबे समय से मीटिंग्स यहाँ पर नहीं हुई हैं, तो हमें बार बार बातचीत करनी होगी, क्योंकि जो मैटर पता है अगर हम भिड़ते रहेंगे या बातचीत नहीं करेंगे, जो मैटर अगर सॉल्व नहीं होता वो आराम से एक बातचीत में सॉल्व हो सकता है, नए सोल्यूशंस यहाँ पर निकल कर आ सकते हैं। फिर एक और चीज़ हम कर सकते हैं, वो है ह्यूमैनिटेरियन कंसर्न को एड्रेस करना। ठीक है, जैसे इंडियन प्राइम मिनिस्टर के थ्रू यहाँ पर जोर भी दिया गया था कि भैया जो ह्यूमैनिटेरियन कंसर्न है इसको यहाँ पर ट्रीट करना होगा, जो मछुआरे हैं इनके वेलबींग के ऊपर फोकस करना होगा, इनके लाइफ को थोड़ा और इम्प्रूव करने के ऊपर फोकस करना होगा, इनकी फैमिली के बारे में सोचना होगा, जिसके बेसिस पर हम नई स्कीम या नई पॉलिसीज़ को इम्प्लीमेंट कर सकते हैं इन सभी के लिए। ठीक है, तो ये कुछ सोल्यूशंस जिसको आप ध्यान में रख सकते हैं। चलिए आते हैं एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर। ये वाला जो न्यूज़ आर्टिकल है ये भी हमारा जीएस पेपर नंबर थ्री एनवायरनमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी रेलिवेंट होने वाला है। क्या बात की जा रही है तो सात हज़ार तीन सौ छियानवे अलग अलग जो गोल्डन लंगूर्स हैं दोस्तों वो इंडिया में देखने को मिले हैं, ऐसा हमारे सर्वे ने बताया। तो लगभग एक लेटेस्ट सर्वे हुआ, इससे पहले सर्वे बहुत पुराना था जहाँ पे हमारे पास में कोई प्रॉपर डेटा नहीं था, क्योंकि पुराना जो सर्वे था उस सर्वे में हमारे पास डेटा ये था कि हमारे इंडिया में केवल 6000 गोल्डन लंगूर्स प्रेजेंट हैं। नाउ अब क्या हुआ, एक लेटेस्ट सर्वे हुआ और उस लेटेस्ट सर्वे को दो फेसेस में कंडक्ट किया गया, जिसके बाद हमें पता चलता है कि भैया गोल्डन लंगूर की संख्या बढ़ चुकी है। अब 2024 में फाइनली गोल्डन लंगूर की संख्या 7,396 हो चुकी है या 7,396 के आसपास पहुंच चुकी है। तो जो गोल्डन लंगूर का पूरा रेंज है दोस्तों, गोल्डन लंगूर का साइंटिफिक नेम है, यहाँ पर आप देख पाओगे ट्राइपेथेकस गेई। तो ये जो गोल्डन लंगूर से ज़्यादातर जो मानस बायोस्फीयर रिजर्व है आसाम के अंदर में, वेस्टर्न पार्ट है आसाम का स्पेशली, वहाँ पर ज़्यादातर आपको ये गोल्डन लंगूर्स देखने को मिलेंगे। अब इनके डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में, इनके बारे में कुछ और फैक्चुअल डेटा दिया गया है, वो चीज़ें क्या क्या हैं ज़रा मैं आपको इसके बारे में थोड़ा और डिटेल से बताता हूँ।
जब बात करते हैं गोल्डन लंगूर की दोस्तों, तो आप इनकी ऑब्वियसली बात है कलर से पहचान सकते हो, और जो इनका कलर है फर का, उसी वजह से इनको गोल्डन लंगूर बोला जा रहा है। सबसे इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, इनके फर का कलर चेंज होता रहता है सीजन वाइज, जैसे सीजन बदलता है वैसे यहाँ पर कलर चेंज होता रहता है। और जो कलर है, जब ये यंग होते हैं या फिर एडल्ट स्टेज में जाते हैं तब यहाँ पर कलर चेंज होते रहते हैं, ऑरेंज से वाइट कलर में यहाँ पर बदलाव होता रहता है। ज्योग्राफिक रेंज की बात करेंगे, यानी गोल्डन लंगूर्स कहाँ कहाँ पर पाए जाते हैं, तो ज़्यादातर ये असम में, भारत के असम में ही आपको देखने को मिलेंगे। तो इंडिया के असम इनका एक लिमिटेड एरिया है जहाँ पर ये गोल्डन लंगूर्स प्रेजेंट हैं। उसके अलावा पास कोई पड़ोसी देश तो भूटान के अंदर भी आपको ये गोल्डन लंगूर देखने को मिलेंगे। अब ये गोल्डन लंगूर जो हैं ये ज़्यादातर भूटान नॉर्थ वाले रीजन में, उसके अलावा ईस्ट वाले रीजन में मानस रिवर के आसपास, वेस्ट में संकोश नदी के आसपास और साउथ में ब्रह्मपुत्र नदी के आसपास। असम में ये सारी वो जगह हैं जहाँ जहाँ पर ये गोल्डन लंगूर्स पाए जाते हैं, वो लोकेशन मैंने आपके साथ में शेयर कर दी है। नाउ सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जहाँ से एग्जामिनेशन में क्वेश्चन बन सकता है वो है इसका कंजर्वेशन स्टेटस, कि भाई बताओ गोल्डन लंगूर का आईयूसीएन स्टेटस क्या है। तो दोस्तों आईयूसीएन के अंदर में इसको एंडेंजर्ड कैटेगरी में कवर किया गया है, यानी काफ़ी खतरे में आपको इसकी प्रजाति देखने को मिल जाती है। साइट्स के अंदर अपेंडिक्स वन में कवर किया गया, यानी इंटरनेशनल जो ट्रेड है वो आप इसका इतना आसानी से नहीं कर सकते। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में शेड्यूल वन में कवर किया गया, यानी हाई प्रोटेक्शन दी गई है। हाई प्रोटेक्शन का मतलब है कि भाई सिंपल सी बात है, इसका शिकार नहीं कर सकते, शिकार करोगे तो उस व्यक्ति के ऊपर हाई पेनल्टीज लगाई जा सकती हैं। तो ये हो जाता है हमारा आज का एक और आर्टिकल। तो आज के न्यूज़पेपर में केवल इतने ही आर्टिकल है दोस्तों जो काम के हैं। बाकी आज का एडिटोरियल सेक्शन अगर आप ओपन करो, क्योंकि इकोनॉमिक सेक्शन मंडे में पब्लिश होता नहीं है, एडिटोरियल सेक्शन ओपन करोगे तो कुछ एडिटोरियल देखने को मिलेंगे। इलेक्ट्रल बॉन्ड को लेकर है, बहुत बार डिस्कशन हो चुका है। एक एडिटोरियल यहाँ पर यह है, फ्रांस टू इंडिया के एम्बेसडर हैं ये, इन्होंने यहाँ पर फ्रांस की जो पॉलिसी है अभी उसके बारे में कुछ मेंशन कर रखा है, समझा रखा है, है ना, और स्पेशली वेमेन राइट्स के बारे में बात कर रहे हैं। तो अगर आपको ये वाला टॉपिक पढ़ना है ना, इस टॉपिक को ऑलरेडी मैंने सात मार्च को कवर किया हुआ है। तो यहाँ पर जो ये पूरे आर्टिकल में बात कर रहे हैं, जो फ्रांस के इस एबॉर्शन की नई जो पॉलिसी आई है उसके बारे में बात कर रहे हैं। तो करना क्या है, सिंपल सा सात मार्च का वीडियो ओपन करो, थंबनेल में ये लिखा हुआ है और पहला ही आर्टिकल मैंने यहाँ पर डिस्कस किया है कि भाई फ्रांस के अंदर एबॉर्शन को बनाया गया है एक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट, एक संवैधानिक अधिकार यहाँ पर दिया गया एबॉर्शन को महिला का, महिलाओं को, कि भाई वो एबॉर्शन करवाना चाहे तो करवा सकती हैं, और ऐसा करने वाला फ्रांस दुनिया का पहला देश बना है। इसके बारे में बहुत सारी डिटेल्स मैंने शेयर की हैं। भारत की पॉलिसी क्या है, भारत का एमटीपी एक्ट क्या है एबॉर्शन को लेकर, एबॉर्शन को लेकर एक डिबेट क्या देखने को मिलती है इंटरनेट पर। मैंने आपसे मेंस के पर्सपेक्टिव से एक प्रश्न भी पूछा हुआ था, तो प्लीज़ आप इसको यहाँ से फोकस कर सकते हैं।
उसके अलावा आज के न्यूज़पेपर में कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों आज का वीडियो थोड़ा लेट हो गया था, आज का वीडियो शॉर्ट भी है क्योंकि आज के अखबार में कुछ यही टॉपिक्स थे जो हमारे काम के हैं एग्जाम के लिए। बाकी टॉपिक्स को देखोगे तो वो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर आपको एंटरटेनमेंट करना है, मसाला मस्ती चाहिए तो आप उसको गो थ्रू कर सकते हो, पढ़ सकते हो, अदरवाइज किसी काम का नहीं है, ठीक है। लेकिन आप तैयार कर रहे हो एग्जामिनेशन की, तो उसके लिए फोकस करना होगा सिर्फ कॉन्टेंट पर। तो यहाँ पर इस वजह से वीडियो छोटा हो रहा है, तो कोई बात नहीं, बट बकवास अपन पहले भी नहीं करते थे वीडियो में, तो इस वजह से अभी भी नहीं करेंगे। बाकी आते हैं UPSC के प्रीलिम्स वाले क्वेश्चन पर। तो 2016 का जो यहाँ पर ये क्वेश्चन था, स्टार्टिंग में आपसे पूछा गया था आईएनएस अस्त्राधारिणी ये क्या है, तो उसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी, एक प्रकार का torpedo launch and recovery vessel है, ठीक है। चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।